देखिए अभी हम लोग जंगल के रास्ते चल रहे हैं और काफ़ी घना जंगल है, लेकिन हम इस जंगल में आगे बढ़ रहे हैं। आइए आपको ले चलते हैं घने जंगलों के रास्ते। बहुत शानदार व्यू है। और देखिए स्टीमर भी चल रही है, अभी आपको दिखाते हैं स्टीमर कहाँ है। थोड़ी बहुत जंगल का भी मज़ा ले लें हम लोग, शानदार जगह। ये देखिए, अब देखिए हम लोग जंगल से बाहर आ गए हैं। इसमें देखिए लाइटें लगी हुई है। अगर जो ये शाम होता तो बहुत शानदार लाइट लगता। तो कभी ऐसा टाइम आएगा जो हम शाम को आएंगे और आपको इसका भी व्यू दिखाएंगे।
ये देखिए शानदार, क्या खूबसूरत व्यू है।
शानदार व्यू, ये देखिए। अभी हम आपको ये व्यू पॉइंट पर ले चलते हैं। आइए चलते हैं इस पे। इस पर सीढ़ी नुमा बना है और पानी तो बहुत शानदार दिख रहा है। और आइए इसके साथ हम लोग चलते हैं ऊपर और यहाँ से देखते हैं। चलिए, और ये देखिए शानदार व्यू, क्या गजब व्यू है। और देखिए इसमें स्टीमर भी चल रही है। आगे बहुत दूर टेम्पल दिख रहा है आपको और हमको वहाँ तक चलना है। और अभी तो थकान चालू हो गई है, लेकिन हम चलेंगे वहाँ तक भी आपको दिखाएंगे।
ये नहर आपको इस पूरे उद्यान को दो पार्टों में विभाजित करती है। इधर माया देवी मंदिर पार्ट है
ये देखिए,
और दूसरे तरफ का जो भाग है वह अदर कोरियन मंदिर और भी बहुत सारे मंदिर हैं जो दो पार्टों में और यहीं से दो भागों में विभाजित होती है। अब इसके बाद आइए हम आपको ये तीसरी मंदिर दिखाता हूँ, देखता हूँ ये कौन सा मंदिर है। मंदिर तो बड़ी अच्छी दिख रही है भाई, और देखिए इस मंदिर कौन सी है। वाह, ये तो मुझे बहुत ही बेस्ट लगा भैया। अरे ये फूल तो मेरा मन मोह लिया भाई। आपको कैसा लग रहा है ये ज़रूर आप बताइए। बहुत शानदार मुझे फूल लग रही है भाई। और भी देखिए बिल्कुल गुलाब की तरह लाल लाल फूल, क्या गजब का फूल है भाई। अब इस मंदिर को पहले हम घूम लेते हैं। हमारे ख्याल से शायद यह म्यूजिशियन कोई मंदिर है बौद्धिस्टों की। तो अभी देखते हैं। देखिए पहले तो फूल, यहाँ के जो फूल लगे हैं भाई बड़ी शानदार लग रही है मुझे। तो सबसे पहले तो मैं फूलों में लग गया। अब देखिए इस मंदिर का भाग बहुत ऊंचा है, हाइट पे है मंदिर, और यहाँ से सीढ़ी नुमा बना है। तो ये इसके चारों तरफ, लेकिन बार बार मुझे आकर्षित कर रहा है भाई फूल, बार बार आकर्षित। और देखिए यहाँ ये इतने दीपकों को जलना भाई, कोई ये संदेश है। और देखिए इन दीपकों में घी पड़ा हुआ है, इसका कुछ न कुछ तो है। और आइए हम पहले ये देखते हैं मंदिर पर ये क्या लिखा हुआ है। और बड़ी अच्छी मंदिर दिख रही है। और देखिए एक मिनट, ये है स्तूपा माथी, ये नेपाल त्रिवेदा बुद्धिस्ट म्यूजियम ये है। और ये देखिए बार बार तो मैं आपको फूल दिखा रहा हूँ भाई, तो ये तो आप भी जब यहाँ ये फूल ज़रूर देखिए।
और ये देखिए एक शानदार मेरे हाथ लगा है पुष्प, और ये देखिए क्या शानदार फूल है, बहुत ही शानदार। अब ये पता नहीं किस चीज़ का फूल है, लेकिन है शानदार।
कोरियन मंदिर, भाई इस मंदिर का तो मैंने बहुत नाम सुना है। और देखते हैं इस मंदिर में क्या है।
और ये देखिए मंदिर, क्या गजब मंदिर है। आप इस मंदिर को हम आपको अंदर तक दिखाएंगे नज़ारा।
Dae Sung Shakya Sa, जिसे कोरियाई मंदिर के नाम से जाना जाता है, और बहुत ही अच्छी बनावट इसकी है।
चलिए अंदर तरफ चलते हैं और देखते हैं मंदिर।
ये मंदिर तो काफ़ी विशाल है और इसकी विशालता तो देखते बनती है भाई। और देखिए ये बहुत ही विशाल क्षेत्रों में है और इसकी बनावट बहुत पसंद है। और इसकी जो कलाकारी देखिए, इस पर जो भित्ति चित्र बनाए गए हैं ना, ये भित्ति चित्र के बहुत बड़े संदेश हैं। लेकिन चूंकि ये कोरियाई भित्ति चित्र में बनाई गई है और इसको हम ज़्यादा नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन इनका बहुत बड़ा उद्देश्य होता है। तो कोरियाई भित्ति चित्र आपको रंगीन में देखने को मिल रहा है। और मैं बता दूं कि ये मंदिर काफ़ी बड़ी है। देखिए इसमें जो ये चित्र है ये बहुत बड़ा संदेश है, लेकिन अगर जो हम समझ पाते तो इस तरह से देखिए इस पर बहुत अच्छी रंगीन भित्ति चित्र बनाए गए हैं। और इन चीज़ों को आप देखिए, महसूस करिए, हम भी महसूस केवल कर सकते हैं इनके उद्देश्य क्या हैं।
लेकिन जो भी उद्देश्य होते हैं हर मंदिर का अच्छा होता है, बढ़िया होता है। और ये कोरियाई मंदिर जो है ये आपका lumbini में पश्चिमी भाग में स्थित है और यहाँ पर रहने के लिए कोई समस्या नहीं है। आप यहाँ आ सकते हैं, रह सकते हैं, रुक सकते हैं। पूरी व्यवस्था है यहाँ पर, खाने पीने की भी व्यवस्था है। और मैं इसको बता दूं कि यह कम्युनिटी स्लीपिंग एरिया के साथ 500 NOR प्रतिदिन की न्यूनतम लागत पर जो है आपको यहाँ पर एक दिन के लिए मकान मिल सकते हैं और इसमें 3 टाइम का आपको भोजन मिलेगा। तो यहाँ पर आने के लिए आप गाड़ी से भी आ सकते हैं, गाड़ी रखने के लिए पूरी व्यवस्था है। और यह एक कोरियाई मंदिर है जो इसकी कला देखते हुए बनती है। हम तो कुछ समय के लिए देखिए इस कला को देखते रह गए। देखिए बहुत शानदार, मुझे तो अच्छा लग रहा है यहाँ की कला, और देख भी रहे हैं। और देखिए इसकी बनावट बहुत पसंद है, क्योंकि इस तरह के मंदिर हम लोग को देखने को नहीं मिलती हमारे साइड में।
अब यहाँ से हम बाहर की तरफ,
देखिए अब बाहर निकल रहे हैं और बाहर निकलते मुझे तो एक बांस मिला, देखिए एकदम बिल्कुल येलो कलर में है भाई। और इसके बाद ये चाइनीज़ मंदिर है। अब चाइनीज़ मंदिर में चलते हैं, देखते हैं कि यहाँ पर किसकी तस्वीर है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ तो मैं देखते ही समझ गया, क्योंकि मैं भी थोड़ी सी इतिहास के जानकार हूँ। तो इतिहास के जानकार में जैसे ही मैंने देखा एक तस्वीर वेन सांग जो हमारी भारत की यात्रा पर आया था, वेन सांग को देखते मुझे बहुत खुशी है, क्योंकि इनके बारे में मैंने बहुत कुछ पढ़ा। ये हैं वेन सांग जो भारत की यात्रा पर भारत की खोज करते हुए आए थे और बहुत बौद्ध मठों में इनकी बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं। और जैसे ही मैंने इनको देखा तो मुझे तो लगा मैं अपने इतिहास में चला गया हूँ। अब ये देखिए इस मंदिर के बाहर से हम अगले मंदिर की तरफ चल रहे हैं और देखते हैं हमें कौन सा मंदिर मिलता है। और ये जो मंदिर है काफ़ी खूबसूरत मंदिर है, बहुत ही अच्छी लग रही है मुझे। और देखिए इसकी बनावट बहुत अच्छी है, क्योंकि यहाँ मंदिरें जितने भी आपको मिलेंगे बौद्ध अनुयायियों के अनुसार ये मंदिरें मिलेंगे और उनकी बनावट बहुत पसंद आएगी, सबको पसंद आएगी, क्योंकि इस तरह की मंदिरें हमारे साइड में नहीं हैं। तो चलिए हम अंदर देखते हैं कि यहाँ पर किस टाइप का मंदिर है यह।
आइए अंदर एंट्री करते हैं।
और देखिए क्या खूबसूरत मंदिर है, बहुत ही शानदार। और अंदर चलते हैं, चलिए अंदर देखते हैं क्या गजब की मंदिर। ये देखिए बनावट, आप इसको देखिए बहुत शानदार। देखिए ये जो रंगीन ये कला है ये बहुत कुछ कह रही है, बहुत कुछ बयां कर रही है, लेकिन हम उसको नहीं समझ पा रहे हैं। लेकिन फिर भी ये देख के तो महसूस कर सकते हैं क्या है। तो धर्म जो भी है बहुत है, बड़ा है, संदेश बहुत बड़ा इनके हैं। तो ये देखिए यहाँ पर भगवान बुद्ध की तस्वीर और उनके नीचे यहाँ के तस्वीर और देखिए काफ़ी कुछ है। और यहाँ की जो चित्रकारी की गई है बहुत पसंद आ रही है, बहुत शानदार। देखिए कला इनकी बहुत सही है। तो आप भी रहेंगे, इसको देखते रह जाएंगे कुछ टाइम के लिए। मन तो कर रहा था कि हम यहाँ बैठें कुछ देर तक देखें, लेकिन चूँकि टाइम का अभाव था इस नाते हमें यहाँ से निकलना था, तो लेकिन फिर भी हमने बहुत कुछ महसूस किया और उस चीज़ को देखिए बहुत शानदार।
अब इसके बाद हम लास्ट मंदिर में पहुंचते हैं। इस वीडियो का ये लास्ट मंदिर है। और इसके बाद हम पांचवें पार्ट में lumbini के जो है बहुत शानदार मंदिर, दो मंदिर मैं आपको दिखाऊंगा और उसको लेके मैं आऊँगा। अंदर रिकॉर्डिंग करने के लिए तो अलाउ नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको अंदर का भाग दिखा रहे हैं, आप देखिए। और हम फिर आपसे अपने अगले पांचवें और आखिरी lumbini के आखिरी वीडियो में हम आपसे मिलते हैं। और तब तक के लिए आप देखिए, बहुत महत्वपूर्ण ये तस्वीर है, आपको कोई दिखाएगा नहीं, लेकिन हम आपको दिखा रहे हैं। और आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।